Sections का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sections का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो सेक्शन का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है Sections, यानी कि एक से ज़्यादा सेक्शन को हम Sections कहते हैं। और सेक्शन का अर्थ होता है अनुच्छेद, धारा, खंड, टुकड़ा, भाग, अंश, हिस्सा या अनुभाग। तो एक से ज़्यादा अनुच्छेदों, धाराओं, खंडों, टुकड़ों, अंशों, भागों, हिस्सों या अनुभागों को हम Sections कहते हैं। इसके अलावा सेक्शन का इस्तेमाल वर्ब के रूप में भी किया जाता है। तो वर्ब के रूप में सेक्शन का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, शी, इट या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Sections बनता है। और Sections का अर्थ होता है कि सेक्शन करता है या करती है। और सेक्शन करने का अर्थ होता है काटना, हिस्सों में भाग करना, विभाजित करना, तराशना या प्रतिभाग करना। तो Sections का अर्थ हुआ कि काटता है या काटती है, हिस्सों का भाग करता है या करती है, विभाजित करता है या करती है, तराशता है या तराशती है, या प्रतिभाग करता है या करती है, या कर देता है या कर देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि यह पुस्तक छः खंडों में विभाजित है तो आप कहेंगे the book is divided into six sections. The book is divided into six sections. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह अध्याय तीन खंडों में आता है या तीन भागों में आता है तो आप कहेंगे the chapter falls into three sections. The chapter falls into three sections.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।